हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Lakshay. सो आज हम शुरू करने जा रहे हैं हमारी OS सीरीज का लेक्चर नंबर वन। चीज़ें एकदम सिंपल होने वाली हैं, एकदम हम बेसिक से शुरू करेंगे। OS होता क्या है, क्यों ज़रूरी है, किस लिए OS इस दुनिया में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं व्हाट वाले पार्ट से। OS होता क्या है भैया? बट मैं कहता हूँ थोड़ा सा रुकते हैं हम, व्हाट पे थोड़ी देर में आएंगे, पहले हम वाई वाले पार्ट को जान लें। OS ना हो तो क्या होगा, क्यों ज़रूरी है OS, इस वाले पार्ट को पहले डिस्कस करते हैं। तो यार सबने टिकटॉक ऐप यूज़ करी होगी कभी तो, ठीक है। टिकटॉक ऐप यूज़ नहीं करी है तो मत ही करना यूज़, बेकार ऐप है, ठीक है। तो टिकटॉक ऐप को रन करने के लिए किसी भी मोबाइल फ़ोन में या टैबलेट में हमें क्या-क्या चाहिए, कुछ बेसिक चीज़ों की ज़रूरत होती है हमें। एक है हमारा सीपीयू, मेमोरी, जीपीयू चाहिए हमें और डिस्क चाहिए। तो इसको मैं बोल सकता हूँ एक छोटा सा कंप्यूटर, एक मिनिमलिस्टिक कंप्यूटर जिसमें ये चार कंपोनेंट तो होंगे ही भैया, ठीक है। तो अब आप गए, आपको टिकटॉक यूज़ करनी थी, आपने टिकटॉक ऐप ऑन करी, ऑन करते ही अब क्या होगा, OS जैसी कोई चीज़ नहीं है अभी इस दुनिया में, ये दिमाग में रखें। अब OS नहीं है तो क्या होगा, टिकटॉक जैसे ही लॉन्च होगा, टिकटॉक जैसे ही लॉन्च होगा वो कहेगा मुझे चाहिए थोड़ा सीपीयू, मेमोरी भी चाहिए, मुझे जीपीयू चाहिए और थोड़ी डिस्क भी चाहिए। बट OS क्योंकि नहीं है, वो क्या करेगा, सीधा उठाएगा, सीपीयू के पास जाएगा, मेमोरी के पास जाएगा, जीपीयू के पास जाएगा, डिस्क के पास जाएगा, उसको पूरा हैक कर लेगा, ठीक है। तो इस टाइम हमारे सारे रिसोर्सेज हैक हो चुके हैं, हैक कर लेगा। तो अब हैक हो गए हैं, तो इसमें सबसे बड़ी चीज, आप टिकटॉक तो यूज कर पा रहे हो, बट आपका मन किया थोड़ा गेम खेल लेता हूँ, पबजी खेलते हैं चलो, ठीक है। अब पबजी का आपका मन हुआ, आपने टिकटॉक को बोला टिकटॉक तू थोड़ी देर शांत बैठ, मेरे को पबजी खेलना है। बट क्योंकि आपके रिसोर्सेज सारे हैक कर रखे हैं टिकटॉक ने, पबजी ऑन भी नहीं हो पाएगी। पबजी ऑन होने से पहले ही वो हैंग स्टेट पे चली जाएगी, वो ऑन नहीं हो सकती। तो अब आप ध्यान से सोचो, यहाँ पर रिसोर्सेज तो आपके पास हैं और एडिक्वेट रिसोर्सेज हैं कि दोनों ऐप्स रन हो, हो पाए, बट आप पबजी खेल नहीं पाओगे इस टाइम। तो अब ये चीज मैं कैसे करूं, तो हमें चाहिए कि टिकटॉक को सारे रिसोर्सेज ना देके हम कुछ कुछ रिसोर्सेज दे दें, कुछ कुछ परसेंटेज उन रिसोर्सेज का हम प्रोवाइड करते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, इसके बीच में डाल देते हैं OS की लेयर। OS आ गया यहाँ पर। अब OS क्या करेगा, OS क्या करेगा कि भाई टिकटॉक ये गुंडापंती छोड़ो और फाइव परसेंट ले लो सीपीयू, ठीक है, टेन परसेंट ले लो मेमोरी, और बाकी कुछ बारह परसेंट जीपीयू दे देते हैं इसको एंड सो ऑन, ठीक है। अब क्योंकि सारे रिसोर्सेज इसको नहीं दिए गए हैं तो पबजी भी अब मेमोरी में आ सकता है। अब आएगा पबजी, पबजी जी, पबजी आएगा। पबजी को बोला, अब पबजी थोड़ी सी हैवी ऐप है तो इसको थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा दे देते हैं हम। फिफ्टी परसेंट इसको दे दिया सीपीयू, फिफ्टी परसेंट इसको दे दी मेमोरी और सिक्सटी परसेंट इसको दे दिया हमने जीपीयू, ठीक है। तो अब आप देख पा रहे हो कि अब यहाँ पर कुछ Resource मैनेजमेंट जैसा कुछ कुछ हो रहा है, राइट, कि सारे रिसोर्सेज एक ही को नहीं दिए जा रहे हैं। हमने पबजी को भी कुछ रिसोर्सेज दिए, टिकटॉक को भी कुछ रिसोर्सेज दिए, तो इसको हम क्या बोलते हैं, Resource मैनेजमेंट। बढ़िया सी टर्म आ गई है हमारे दिमाग में, Resource मैनेजमेंट। तो या OS का हमने अभी भी जस्ट पहला काम भी देखा, उसको हम कह रहे हैं resource management.
This video sponsored by Coding Ninjas. Coding Ninja is one of the largest online coding education platform. आपको यहाँ बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। इंटरव्यू प्रिपरेशन आप करना चाहते हैं, system design, DBMS, OS, aptitude की प्रिपरेशन आपको करनी है। उसके अलावा अगर आप डिफरेंट लैंग्वेजेस में डीएसए के कोर्स करना चाहते हैं, कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग में इंटरेस्टेड हैं, वेब डेवलपमेंट करना चाहते हैं, डेटा साइंस में आपका इंटरेस्ट है, एंड्रॉइड डेवलपमेंट करना चाहते हैं, इस सब के आपको वेल क्यूरेटेड कोर्सेज मिल जाएंगे। उसके अलावा जो सबसे बढ़िया चीज़ मुझे लगती है इसमें, जिसकी लोग भी काफ़ी तारीफ करते हैं, वो है one on one mentor support, जिसमें आपको कोई भी डाउट हो वो एवरेज ट्वेंटी मिनट्स में सॉल्व हो जाता है। आप इंटरेस्टेड है मॉक इंटरव्यूज़ में, फ्री कंटेंट में, ये भी आपको यहाँ मिलता है। जिन भी लोगों ने कोर्सेज बनाए हैं वो ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनीज फोड़ चुके हैं, तो इसके रिगार्डिंग तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज में तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जो भी मैक्सिमम डिस्काउंट है वो आपको इस लिंक से मिल जाएगा। So back to the video.
Resource management. तो अभी आपने देखा OS नहीं था तो कैसे हैकिंग चल रही थी, हाईजैक हाईजैक हो रही थी चीजें, और अब रिसोर्स मैनेज होके यूज हो रहे हैं। तो OS का पहला काम हमारा ये हो गया, Resource मैनेजमेंट आपने देखा कैसे होता है। अब आप थोड़ा थोड़ा देख रहे होगे जो अभी हमने यहाँ पर OS को ऐड किया था, ये आपने OS को ऐड किया। अब इसको थोड़ा टेक्निकली हम थोड़ा अच्छे वर्ड्स में बोलें तो OS ना यहाँ पर एक इंटरफेस की तरह काम कर रहा है। किसकी तरह काम कर रहा है? इंटरफेस। इंटरफेस। अब ये नई चीज बोल दी। अब इंटरफेस क्या होता है भैया? अब इसको देसी एग्जांपल समझते हैं, इंटरफेस होता क्या है। देखो आप सब बैंक जाते हो, ठीक है, सब बैंक जाते हैं, ये आप हो, आप जाते हो बैंक, आपको चाहिए अपने दस हजार रुपये जो आपके बैंक में पड़े हैं, आपको कैश निकलवाना है। आप जाते हो अंकल के पास, ये आपका बैंक है, ये आपके अंकल है खड़ूस से, एसबीआई की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। अब आप गए बैंक में, आपने बैंक में जाके बोला अंकल मुझे ना मेरे दस हज़ार रुपये चाहिए। अंकल क्या बोलते हैं, ये लो स्लिप, स्लिप भर दो, उसमें डिटेल्स डाल दो, अपना अकाउंट नंबर वगैरह, और आपको मैं दे दूंगा। अब आप खुद नहीं जा रहे हो बैंक के जो उनका बोल सकते हैं खजाना है जहाँ पे कैश रखा हुआ है, आप वहाँ खुद नहीं जा रहे हो, आप अंकल के थ्रू जा रहे हो। तो यहाँ पर अगर मैं देखूं तो ये आपका खजाना था, आपके यहाँ पर पैसे पड़े थे, अंकल जाते हैं और पैसे लेके आते हैं, फिर आपको देते हैं। तो अंकल यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक इंटरफेस की तरह काम कर रहे हैं बीच में, ठीक है। आप खुद नहीं जा रहे हो, अंकल जा रहे हैं, अंकल हो गए इंटरफेस। अब अगर मैं इसको थोड़ा ऐसे समझूं, एनालॉजी बिठाऊं जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे OS वाले केस में, तो जो आप हो, जो आप हो वो हो यूजर ऐप टिकटॉक, ठीक है। और जो बैंक है, बैंक में जो अंकल बैठे हैं, अंकल जो बैठे हैं वो है इंटरफेस, जो कि है यहाँ पे OS, ठीक है। और अंदर जो खजाना पड़ा था पैसों का वो हो गए आपके resources, CPU, GPU etcetera, right. तो ये हो गया, हमने समझ लिया अब इंटरफेस होता क्या है। तो OS यहाँ पर एज ए इंटरफेस एक्ट कर रहा है आपके रिसोर्सेज, आपकी यूजर ऐप के बीच में OS एक इंटरफेस है, ठीक है। तो हमने समझ लिया कि OS एक इंटरफेस की तरह एक्ट करता है। अब हम एक और चीज समझते हैं कि OS ना हो तो क्या होगा, इसकी एक और प्रॉब्लम को समझते हैं। अब आप सोचो कि आप सब कोडिंग करते हो, अपनी ऐप्स लिखते हो, तो आप क्या करते हो? अगर सी प्लस प्लस की मैं बात करूं, सी प्लस प्लस की अगर मैं बात करूं, आप मेमोरी एलोकेशन के लिए क्या यूज करते हो? आप यूज करते हो मेलॉक या न्यू, सी में मेलॉक दोनों में सपोर्टेड है। तो मेलॉक आप यूज करते हो, तो आपने क्या, आपको चाहिए होता है मुझे 10 बाइट दे दो, तो आप सिंपल मेलॉक को बोलते हो 10 बाइट लाके मुझे दे दे, ठीक है। आपको नहीं पता कि OS किस तरीके से ये मेमोरी के अंदर जा रहा है, कौन से सेक्टर से फ्री मेमोरी निकाल के दे रहा है, ये आपको इस चीज़ की कोई जानकारी भी नहीं है ना आपको इस चीज़ से मतलब है, आपको अपने ऐप के लॉजिक से मतलब है, ठीक है। तो अगर OS यहाँ पे नहीं होता, अगर OS नहीं होता, वापस से टिकटॉक के एग्जांपल पे आते हैं, ये हो गई फिर से आपकी टिकटॉक ऐप और ये पबजी ऐप, ठीक है। अब क्या होगा, डेवलपर को क्या करना पड़ेगा, वो अपने टिकटॉक का लॉजिक तो लिखेगा ही, साथ ही साथ में उसे मेमोरी मैनेजमेंट का भी लॉजिक लिखना पड़ेगा। OS तो है नहीं, खुद करो भाई मेमोरी मैनेजमेंट, खुद देखो कि आपको सीपीयू कैसे यूज करना है, मेमोरी कैसे यूज करना है, ठीक है। तो ये मेमोरी मैनेजमेंट का कोड भी उसको खुद लिखना पड़ेगा, बाकी और रिसोर्सेज के मैनेजमेंट का कोड भी उसको खुद ही लिखना पड़ेगा। मेमोरी मैनेजमेंट का हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, थोड़ा ईजी पड़ेगा। तो अब टिकटॉक वाले ने मान लो लिख दिया डेवलपर ने, भाई रन तो पबजी भी करना है हमें, तो पबजी का डेवलपर भी क्या करेगा, वो खुद भी मेमोरी मैनेजमेंट का कोड लिखेगा। अब देखो ध्यान से देखो, अब हो क्या रहा है यहाँ पर कि सेम कोड, अब किसी कंप्यूटर के अंदर मेमोरी मैनेजमेंट का सेम कोड होगा कि कहाँ पे रिसोर्सेज हैं कहाँ नहीं है, वो सेम कोड यूज होगा। सेम कोड टिकटॉक के अंदर भी है, पबजी के अंदर भी है, उन खुद का लॉजिक भी है और एक्स्ट्रा कोड भी लिखा हुआ है। अब इससे क्या हुआ, ऐप हो गई हमारी बल्कि। अब भैया ऐप हो गई बल्कि। अब मान लो नॉर्मली टिकटॉक मान लो कुछ 50 एमबी की ऐप होनी होगी, तो इतना सारा Resource मैनेजमेंट का कोड आप अगर इसमें डाल दोगे तो ये एडिशनल और 700-800 एमबी इसमें आप ऐड कर दे रहे हो। और सिर्फ ये एडिशन सिर्फ टिकटॉक में ही नहीं, पबजी में भी होगी, ठीक है। तो अगर आप देख पा रहे हो कि ऐप्स हो गई बल्कि हो गई है, अब कितना मतलब सब खिचड़ी हो गई है। और अगर थोड़ा सा और टेक्निकल टर्म में बात करें तो यहाँ पर DRY प्रिंसिपल होता है एक, उसका वायलेशन हो रहा है, ठीक है। अब हम देखते हैं भैया अब ये DRY क्या बोल दिया आपने, कोई नहीं बताएगा आपको ये DRY ऐसे लेक्चर्स में। DRY होता है do not repeat yourself, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा है। अगर इसका एग्जांपल लें तो हम जब आप कोडिंग करते हो तो आपको मान लो एक फंक्शन है, एक प्राइम नंबर निकालने का फंक्शन है, ठीक है। प्राइम नंबर निकालने का फंक्शन आपको कोड में बहुत जगह पे प्लेस करना है, तो आप क्या करते हो, आप सिंपल उठा के एक फंक्शन लिख देते हो, ठीक है, और उस फंक्शन को कॉल कराते रहते हो जहां जहां आपको नीड है इस चीज की, राइट। तो ये होता है आपका do not repeat yourself principle. अब यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर हो रहा था कि मेमोरी मैनेजमेंट और बाकी रिसोर्सेज के मैनेजमेंट का कोड खुद ही खुद ही लिखना पड़ रहा था एप्लीकेशन डेवलपर को। तो यहाँ पर सेम कोड रिपीट कर रहे हैं हम, जिसकी जरूरत नहीं है, ध्यान से सोचे तो हम। तो DRY प्रिंसिपल का वायलेशन हो रहा है। इसको रोकने के लिए अब देखो वापस से OS जब पिक्चर में आएगा तो इसको कितने बढ़िया तरीके से इसको यहाँ से अवॉइड करेगा। देखो अब हम क्या करेंगे, जो ये Resource मैनेजमेंट का कोड है, स्पेलिंग गलत हो रही है, कोई बात नहीं, समझो आप। Resource मैनेजमेंट का जो कोड है वो आपको क्या करना है, वो OS कहेगा कि मैं अपने अंदर लिख लेता हूँ, OS के कोड बेस के अंदर होगा सारे resource management code, being it memory management, scheduling, process management, जो भी सब उसी में पड़ा होगा। अब इससे देखो काम कितना ईजी हो। आप एप्लीकेशन डेवलपर हो, आपको मान लो कुछ अपनी एप्लीकेशन लिखनी है, वेदर की ऐप लिखनी है, तो आप वेदर की ऐप कैसे वर्क करेगी उस बारे में सोचोगे बस। आप ये सब इन सब चक्करों में नहीं पड़ोगे कि मैं कैसे रिसोर्स को मैनेज करूँ, ये सब चक्कर आपके लिए अब है ही नहीं। तो अब ये देखो कैसे OS ने किसी भी ऐप को बल्कि होने से बचाया। तो हम ये देख लेते हैं, अब ये OS का सेकंड अपना वर्क भी हुआ कि वो बल्कि होने से बचाता है, ठीक है, बल्कि ऐप्स नहीं होंगी अब। तो OS ना हो तो मेमोरी मैनेजमेंट का इशू आता है, Resource मैनेजमेंट का इशू आता है, बल्कि हो जाती है ऐप, तो इस तरीके से कुछ होता है। तो ये दो काम तो हमने समझ लिया। अब एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है जो OS करता है, तो OS ना हो तो एक और इम्पोर्टेंट काम है जो अभी हम मेरे दिमाग में आ रहा है, जो हमें डिस्कस करना चाहिए आई गेस, वो है आपका Isolation and Protection प्रोवाइड करना। कैसे? अब एक और एग्जांपल लेते हैं कि ये थी आपकी मेमोरी, ठीक है। अब इस मेमोरी में आपके पास ऐसे ब्लॉक्स हैं, मान लो ये आपके ब्लॉक्स हो गए। अब इन ब्लॉक्स में अब मैं देखता हूँ कि जैसी आपने, जैसे हम एग्जांपल ले रहे थे प्रीवियस, वो एग्जांपल था हमारे टिकटॉक मेमोरी में है ठीक है, और आपकी पबजी भी मेमोरी में है। जब आपने ऑन किया तो क्या हुआ, टिकटॉक ने कुछ मेमोरी ले ली, पबजी ने उठा के कुछ मेमोरी ले ली। अब ध्यान से देखो, अभी आपको इनकी मेमोरी अलग अलग नजर आ रही है, बट ज़रूरी ऐसा नहीं है। ऐसा अब OS जब नहीं है तो कोई आइसोलेशन नहीं है, अलग अलग ऐप्स नहीं है। आइसोलेशन का यहाँ पे क्या मतलब है कि दोनों की मेमोरी लॉजिकली दूर दूर होनी चाहिए। टिकटॉक को नहीं पता होना चाहिए कि पबजी जैसी कोई ऐप भी मेमोरी के अंदर है। तो अगर OS यहाँ पे नहीं है तो क्या होगा, टिकटॉक क्या करेगी, हो सकता है वो जाकर कुछ राइट कर दे पबजी की मेमोरी में। अब पबजी तो अपना इंडिपेंडेंटली चल रहा था, उसको लग रहा था कि ठीक है, मैं मेरे अलावा तो कोई और ऐप है ही नहीं, आइसोलेशन उसको ऐसा लग रहा था, बट कोई पीछे से ऐप आई और उसने उठा के यहाँ पे कुछ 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 राइट कर दिया। अब ये बहुत ही खतरनाक चीज़ है, सिक्योरिटी वायलेशन हो रहा है किसी भी ऐप का। तो इसको हम बोलते हैं कि कोई मेमोरी प्रोटेक्शन भी नहीं होगी। अब छोटा सा एग्जाम्पल हो, ये कितनी खतरनाक चीज़ है। मान लो आप गेम खेल रहे हो पबजी, अब पबजी खेलते खेलते आपकी हेल्थ है, मान लो आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्थ है, ठीक है, और अब ये क्या करेगा टिकटॉक, उस जहाँ पे हंड्रेड परसेंट लिखा है उस मेमोरी लोकेशन पे निकाल के उसने ओवरराइट कर दिया जीरो परसेंट से। अब आपकी तो थोड़ी देर पहले हंड्रेड परसेंट थी, अब आपका कोड का मॉड्यूल क्या करेगा, देखेगा इसकी तो जीरो परसेंट हेल्थ है तो उसको मार दो, तो यू विल बी डेड. अब इससे क्या हुआ, कितनी खतरनाक चीज़ है, आपको छोटा सा एग्जाम्पल से समझ आया। अब OS अगर इसमें पिक्चर में आ जाए फिर से, OS क्या करेगा, OS बोलेगा भैया, वो लॉजिकली स्टोर करेगा कि मैंने टिकटॉक को कहाँ से कहाँ तक की मेमोरी दी है। ये मान लो आपकी मेमोरी है, तो बोलेगा कि मैंने टिकटॉक को ज़ीरो से मान लो इस लोकेशन तक की मेमोरी दी है, तो मैं पबजी को इस लोकेशन से इस लोकेशन तक की मेमोरी देता हूँ बस। अब OS यहाँ पे पूरा पूरा ध्यान रखेगा इस चीज़ का, टिकटॉक को ये पता भी ना चले कि पबजी जैसी ऐप रन हो रही है वहाँ पे। दोनों की मेमोरी भी सेपरेट रहेगी, दोनों के मतलब दोनों की एग्जिस्टेंस सेपरेट रहेगी। तो इस तरीके से जो OS है वो मेमोरी प्रोटेक्शन और आइसोलेशन प्रोवाइड करेगा किसी भी दो ऐप्स को या मल्टीपल ऐप्स को। तो अगर हम थोड़ा सा नोट्स पे नज़र डाल लें, नोट्स हमने आपके लिए बनाए हैं बहुत मेहनत से, तो अगर नोट्स पे नज़र डालें तो सबसे पहले हमने जाना what if there is no OS. तो इसमें हमने देखा कि रिसोर्स एक्सप्लोइटेशन कर दे कि भाई कोई भी है गुंडा बन जाएगी। दूसरा कि जो हार्डवेयर इंटरेक्शन का कोड है, मेमोरी मैनेजमेंट वगैरह, वो सब आपको खुद लिखना पड़ेगा ऐप में। तो इससे क्या होगा, कॉम्प्लेक्स ऐप हो जाएगी, बल्कि हो जाएगी, मतलब कॉम्प्लेक्स बल्कि, ठीक है। और तीसरा जो हमने भी सिक्योरिटी इशू पढ़ा वो था कि कोई मेमोरी प्रोटेक्शन भी नहीं रहेगी। तो अब इसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से सोचे कि अब हम बोल सकते हैं कि OS के फंक्शंस क्या क्या हैं। तो functions of the OS are, ठीक है, पहला फंक्शन आपने देखा है Resource Manager का फंक्शन, काफी इंपॉर्टेंट फंक्शन है। आर्बिट्रेशन भी बोल सकते हैं उसको, फैंसी वर्ड यूज करना है तो इंटरव्यू के सामने। दूसरा कि ये दो एंटिटी जो हमारे पास है, कंप्यूटर हार्डवेयर और यूजर ऐप, इसके बीच में इंटरफेस की तरह एक्ट करता है। ये दूसरा हो गया पॉइंट हमारा, ठीक है। तीसरा, जो अभी आपने बल्कि ऐप वाला एग्जांपल था हमारे पास, उसमें OS ने सारा हार्डवेयर इंटरेक्शन का कोड खुद ही अपने कोड बेस में लिखा हुआ था। इससे क्या हुआ, अब वो आपको टेंशन फ्री कर रहा है, आपसे छुपा रहा है वो कोड कैसे लिखा है, आपको इस चीज़ की टेंशन ही नहीं लेनी, आपको सीधा मेलॉक कॉल करनी है, आपको मेमोरी मिल जाएगी बस। कैसे हो रही है, क्यों हो रही है, वो आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। इससे क्या हो रहा है, वो आपको एक अंडरलाइन कॉम्प्लेक्सिटी जो है इंटरफेस के राइट साइड में, यानी कि अपना कंप्यूटर हार्डवेयर वाली साइड जो कॉम्प्लेक्सिटी है उसको आप अवॉइड कर रहे हो, बिल्कुल आपको उसकी टेंशन नहीं लेनी। तो this is a function of OS कि जिसमें it hides the underlying complexity of hardware, जिसको हम एब्स्ट्रैक्शन भी बोल सकते हैं, अगेन ए फैंसी वर्ड। चौथा सबसे इंपॉर्टेंट काम, facilitate execution of application programs by providing isolation and protection, just हमने डिस्कस किया। और एक और चीज जो अभी नोट्स में हमने लिखी है कि access to the computer hardware. अब हम बोल सकते हैं कि जो कंप्यूटर हार्डवेयर का एक्सेस है वो यूजर ऐप के पास है ही नहीं, वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ OS के पास है कंप्यूटर हार्डवेयर के एक्सेस। अगर किसी को कंप्यूटर हार्डवेयर से इंटरेक्ट करना है तो OS भैया के पास जाओगे, वो आपको गाइड करेंगे कैसे आप करना है, आपको करना है, ठीक है। तो this is access to the computer hardware. तो अब हमने OS ना हो तो जान लिया, उसका रेलिवेंस जान लिया, आपने देख लिया मतलब OS कितना इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम करता है। अब एक और चीज पे ध्यान देते हैं जो हमने सबसे पहले बोला था, what is an OS, operating system होता क्या है। एक फॉर्मल डेफिनेशन जो इन्हीं सबसे मिलके बनी है वो है, an operating system is a piece of software. एक सॉफ्टवेयर है, वो खुद एक सॉफ्टवेयर है, आप बनाते हो वो तो है ही सॉफ्टवेयर, ये खुद भी एक सॉफ्टवेयर ही है। A piece of software that manages all the resources of a computer system. अब रिसोर्सेज किसी भी टाइप के हो सकते हैं, हार्डवेयर भी सॉफ्टवेयर भी, वो दोनों रिसोर्सेज को मैनेज करता है and provide an environment in which user can execute his or her program in an convenient and efficient manner. अब वो एक ऐसा एनवायरनमेंट डेवलपर को प्रोवाइड कर रहा है, वो एक यूजर को प्रोवाइड कर रहा है कि वो अपने प्रोग्राम्स को कन्वीनियंटली और एफिशिएंटली रन कर सकता है। उसको इधर उधर की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है कि कैसे मेमोरी लोकेट होगी या क्या होगा। मल्टीपल ऐप्स को आराम से रन कर सकता है, ठीक है, कोई हाईजैकिंग नहीं हो रही है यहाँ पे। अभी इसको करता कैसे है, ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ों के नाम ले लेते हैं। By hiding underlying complexity of hardware and acting as a resource manager. Resource manager की तरह एक्ट करता है और अंडरलाइंग कॉम्प्लेक्सिटी को हाइड करता है। तो ये हो गई OS की फॉर्मल डेफिनेशन, ठीक है, ये आप याद कर लेना, इंटरव्यू पूछे आप बोल देना इसको, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट लेक्चर था OS का, जिसमें हमने जान लिया, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ी हमने, एकदम बेसिक से जानी। आई होप आपको सब समझ आया होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कैसी थी वीडियो पहली, आगे क्या क्या इंप्रूवमेंट्स कर सकते हैं हम इसमें, सब बताना, सब कमेंट्स हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, bye.